नमस्कार साथियों, आज हम हनुमान चालीसा में आए निज मन मुकुर सुधार शब्द की बात करेंगे, अपने मन के दर्पण को सुधारने की। साहिर ने इसकी बहुत सरल परिभाषा दी थी कि तोरा मन दर्पण कहलाए, भले बुरे सारे कर्मों को देखे और दिखाए। तुलसी का यह टूटा हुआ निजी मन है एक ब्रोकन मिरर, ऐसा दर्पण जिसमें बहुत से क्रैक्स आ गए हैं। गुरु ने ही इसे सुधारा है। जॉन जोसेफ पावेल ने कहा था, It is an absolute human certainty that no one can know his own beauty or perceive a sense of his own worth until it has been reflected back to him in the mirror of another loving, caring human being. Tulsidas को भी एक ऐसा लविंग, केयरिंग गुरु मिला जिसने तुलसीदास के भीतर के सौंदर्य और उनके होने के अभिप्राय को अपने मन दर्पण में प्रतिबिंबित होते देखा। तुलसी के मन दर्पण में भी उसकी छवि विराजित हुई। दर्पण की उपमा तुलसी ने इसलिए याद रखी क्योंकि दर्पण में एक छवि है। इस छवि, इस इमेज ने ही तुलसी की कल्पना शक्ति का विकास किया, इमेज ने इमेजिनेशन का विकास किया। इसी ने उन्हें कवि बनाया और बिंब विधान की एक अनूठी सामर्थ्य दी। तुलसी ने जो छवियां भारतीयों के मन में अपने विचार, अपनी संवेदना, अपनी कल्पना और अपनी भावना के योग से बिठाई, उन्हें आज तक मेटा नहीं जा सका है। मर गए मारने वाले। तुलसी का दौर वह दौर था जब सरकार एक खप्त के तौर पर इमेजेस को, प्रतिमाओं को तोड़ रही थी। तब तुलसी के श्री गुरु ने उनके भीतर वह सामर्थ्य बख्शी कि उन्होंने उन छवियों को, उन इमेजेस को भारतीय मन में हमेशा हमेशा के लिए जीवंत कर दिया। ये मूर्ति विधान ऐसा था कि जिसमें कुछ मूल्यों की व्यंजकता, भास्वरता और संप्रेषणीयता एकदम बढ़ जानी थी। इन छवियों को प्रतिबिंबित कर तुलसी ने इनके प्रति एक तरह का इंद्रिय आवेग भारतीयों के मन में भर दिया। इसे कौन सी तलवार काट सकती थी? ये चाक्षुष बिंब थे, श्रव्य बिंब थे, आस्वाद्य बिंब थे, और वही नहीं, ये भावातीत बिंब भी थे और स्मृति बिंब भी थे। इन्होंने काव्यानुभूतियों को ऐसे चित्रित किया कि भारतीय भावनाएं उसी अनुपात में तीव्रतर होती गईं जिस अनुपात में एक मदांध सत्ता इमेजेस को तोड़ रही थी। तब अपने सुधरे हुए मन दर्पण में गुरु कृपा से छलकती हुई छवियों की पुनः सृष्टि तुलसी को कर दिखानी थी। उनके प्रमाता को, उनके पाठक को इन छवियों का साक्षात्कार जिस भावोद्रेक पर पहुंचना था वो तो अब एक इतिहास बन गया है। तुलसी के मन मुकुर ने जिन मूल्यों को अपने बिंबों के जरिए गोचर बनाया, जिस तरह से अदृश्य के दर्शन कराए, उनकी कविता की जो भाव प्रकाशिका शक्ति है और उसके जो संवेदनात्मक संकेत हैं, वे अब भारतीय हृदय की स्थायी थाती हैं।
जब भी इन छवियों को कोई बिगाड़ने की आधुनिक समय में भी कोशिश करता है, इन चित्रों के, इन प्रतिबिंबों के हमारी चेतना में जो संचित संस्कार हैं वे सक्रिय हो जाते हैं। उधर मंदिर टूट रहे थे, इधर मन मंदिर में मूर्तियाँ प्रतिष्ठित होती जाती थी। विनाश की शक्तियों को यह सृजन शक्ति की चुनौती थी। इस मन मुकुर की हर इमेज एक आइकॉन थी। इस मन दर्पण को तोड़ने की कम कोशिशें नहीं हुई थी उस समय, लेकिन एक के बाद एक ऐसे गुरु पैदा होते गए, गोरखनाथ, सरहपा से लेकर रामानुज, रामानंद तक, बल्कि उसके आगे भी तुलसी के दीक्षा गुरु नरहरिदास थे, तो शिक्षा गुरु शेष सनातन। इन गुरुओं ने संहार के उस दौर में bharat की अभूतपूर्व सृजन ऊर्जा को प्रेरित और प्रोत्साहित किया। जब विश्वविद्यालय तोड़े और चलाए जा रहे थे, तब कविता के माध्यम से शिक्षा का विसंस्थानीकरण हुआ था, डी इंस्टीट्यूशनलाइजेशन हुआ था। तब कविता के माध्यम से ज्ञान का सर्वहाराकरण हुआ था, प्लेबेनाइजेशन हुआ था शिक्षा का। bharat के, भारतीय के मन मुकुर की किरचें जितनी बिखरी थीं, उतनी उतनी उनमें राम की, कृष्ण की, सीता की और राधा की और प्रतिरोध को शत्रु की भूमि तक ले जाने वाले हनुमान की प्रतिछवियां बहुगुणित होती हुई दिखाई पड़ने लगी। यह सुधार कार्य था जो bharat के गुरुओं ने संपादित कर दिखाया था। निज मन मुकुर सुधार के अर्थ में ही यह रिफॉर्म मूवमेंट समझा जा सकता है। उस टूटे हुए कांच के एक एक टुकड़े को इन गुरुओं ने तब बीना था, इसलिए सुधार का कार्य संगठन का कार्य भी बन गया था। आजिज़ मालवी का एक शेर है, महवे हैरत हूँ खराशे दस्त गम को देखकर, जख्म चेहरे पर हैं या है आईना टूटा हुआ। हमारी सभ्यता और संस्कृति के चेहरे पर जो जख्म दिए जा रहे थे वे शीशे दिल को भी तोड़ रहे थे। गुरुओं ने इसी को सुधारा। साभ्यतिक संकट निजी तौर पर हर भारतीय के मन में बहुत से आत्मसंशय भी पैदा कर रहा था। आईना तड़का हुआ था। मन की धरती की वे दरारें, वे दरकनें चौड़ी होती जा रही थी। तब गुरुओं ने वह कमाल कर दिखाया कि अली मीनाई का वह शेर याद आ जाता है। शेर यूँ है, गुल मचाते हुए रंगों के परिंदे निकले, संगे हैरत से जब आईनाए मंजर टूटा। उस दृश्य के दर्पण को गुरु कृपा से पुनर्निर्मित करने का कार्य तुलसीदास जी ने किया।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.